Hello friends, welcome to Veena Agarwal kitchen. आज मैं आपको बताऊँगी कि सर्दियों में बच्चों को दूध कैसे पिलाएँ, जिससे आपके बेबी को न केवल दूध के सारे न्यूट्रिएंट्स मिलें, बल्कि यह सर्दियों में आपके बच्चे को सर्दी खांसी जैसी बीमारियों से भी बचाएगा। इसमें हमने पाँच इंग्रेडिएंट का यूज़ किया है और हर एक इंग्रेडिएंट के अपने बेनिफिट्स हैं। तो आइए बनाना शुरू करते हैं।
इसे बनाने के लिए जो पहला और मेन इंग्रेडिएंट है वो है मिल्क। इसे हम बॉईल कर लेंगे। दूध आपको गाय का ही लेना है क्योंकि गाय का दूध बहुत ज़्यादा पौष्टिक होता है। लेकिन अगर आपका बच्चा कमज़ोर है और आप उसका वज़न बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं तो आप भैंस का दूध इस्तेमाल कर सकते हैं। दूध अपने आप में एक कंप्लीट फ़ूड होता है। इसमें जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, वो शायद ही किसी फ़ूड में हो। यह बच्चों की स्किन, हेयर, सेल्स के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। जो दूसरा इम्पोर्टेंट इंग्रेडिएंट है, वो है गाय का घी। गाय का घी हमेशा अच्छे ब्रांड का हो और शुद्ध हो। गाय का घी बच्चों के ब्रेन डेवलपमेंट में हेल्प करता है, मेटाबॉलिज्म को ठीक करता है और बच्चों में होने वाली कॉन्स्टिपेशन की समस्या को भी दूर करता है। गाय के घी से बच्चों में होने वाली नॉर्मल पेन, गले के दर्द में भी आराम मिलता है। अगर आप 300 ml मिल्क ले रहे हैं तो वन प्लस ईयर के बच्चों के लिए आधा छोटा चम्मच गाय का घी ऐड ज़रूर करें। अगर आपका बच्चा मोटा या पतला कैसा भी है, आप गाय का घी ज़रूर ऐड करें। तीसरा जो इंग्रेडिएंट है, वो है हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर हमेशा अच्छी क्वालिटी का लें या कोशिश करें कच्ची हल्दी घर लाएँ, उसे दूध में डालकर उबालें, नहीं तो अच्छी क्वालिटी का पाउडर यूज़ करें। हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट, एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती हैं, जो कि बच्चों की चोट को जल्दी हील करती हैं, छोटे मोटे इन्फेक्शंस को रोकती हैं और बच्चों में सर्दी, खांसी और गैस की वजह से होने वाले चेस्ट पेन में आराम दिलाती है। चौथा जो इम्पोर्टेंट इंग्रेडिएंट है वो है सफ़ेद या काली मिर्च पाउडर। कोशिश करें कि वाइट पेपर पाउडर यूज़ करें, अगर नहीं है तो आप काली मिर्च का पाउडर या साबुत काली मिर्च दूध में डालकर उबाल सकते हैं। यह बच्चों को दिल से संबंधित बीमारियों से बचाता है, बच्चे की हार्ट बीट्स को नॉर्मल रखता है और, और बच्चों में सर्दी, खांसी, एलर्जी की वजह से होने वाले कफ से राहत दिलाता है। पांचवा और लास्ट इम्पोर्टेंट इंग्रेडिएंट है वो है केसर। केसर बच्चों के ब्लड प्यूरिफिकेशन में हेल्प करता है, बच्चों के शरीर के टेम्परेचर को मेंटेन रखता है, शरीर की कोशिकाओं को ताकत देता है जिससे बच्चा ताकतवर बनता है और इसके इस्तेमाल से स्किन को वाइटनिंग इफ़ेक्ट देता है। आप अब दूध को छान लें और गुनगुना होने पर बच्चे को दें। यह आपके बच्चे की इम्यूनिटी को बढ़ाएगा और बच्चा जल्दी जल्दी बीमार नहीं होगा। इसे आप बच्चे को हफ़्ते में दो तीन बार ज़रूर दें। अगर बच्चा एक साल से बड़ा है तो आप इसमें इसे मीठा करने के लिए गुड़ या शहद का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। बेल आइकन को भी प्रेस करिए जिससे कि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहें।